हेलो एवरीबॉडी, सभी साथियों को राम राम, नमस्ते, हाय हेलो, कैसे हैं आप सभी। हरियाणा में स्कूल 30 नवंबर तक बंद रहेंगे। आज की ताज़ा खबर आज के न्यूज़पेपर में प्रकाशित की गई है। यदि आप जाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका साथी राजेश, स्वागत करता हूं इस वीडियो में और आपके अपने YouTube channel knowledge TV desi taau पर। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? इस चैनल पर हर रोज़ आपके लिए एक या दो वीडियो आपके स्कूल से जुड़ी हुई, आपके कॉलेज से जुड़ी हुई मैं लेके आता रहता हूं, जो आपके लिए कहीं ना कहीं हेल्पफुल ज़रूर होती है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपकी मिस ना हो। तो दोस्तों देख लेते हैं, हरियाणा में स्कूल 30 नवंबर तक बंद रहेंगे, वो कौन सी क्लास के लिए रहेंगे और क्या कुछ बताया गया है। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, प्रदेश में 30 नवंबर तक नहीं खुलेंगे आठवीं कक्षा तक के स्कूल। दोस्तों ये जो खबर आई है एक से लेके आठवीं तक की कक्षा के लिए आई है, क्योंकि आठवीं से ऊपर तक, नौवीं से ऊपर तो क्लास स्कूल खोलने को लेकर डिसीजन जारी हो चुका है पहले ही। तो अब एक से आठवीं तक के बारे में अपडेट आई है। हरियाणा में 30 नवंबर तक पहली से आठवीं कक्षा तक के लिए स्कूल नहीं खोले जाएंगे। सभी बच्चों को घर पर रहकर ही ऑनलाइन शिक्षा उपलब्ध करवाई जाएगी, मगर इस दौरान अध्यापक बच्चों को घर घर जाकर मिड डे मील वितरित करेंगे। इस इसे लेकर मौलिक शिक्षा निदेशक ने सभी जिला मौलिक शिक्षा अधिकारियों को आदेश भी जारी कर दिए हैं। दरअसल कोविड के मद्देनज़र अप्रैल से 18 अक्टूबर तक का राशन सभी बच्चों को घर घर पहुंचाया जा चुका है। इसमें गेहूं, चावल, मिल्क पाउडर इत्यादि शामिल है। खास बात यह है कि बच्चों को फ्लेवर्ड मिल्क भी सरकार द्वारा उपलब्ध करवाया जा रहा है। वहीं इस मिड डे मील को तैयार करने में आने वाली लागत भी बच्चों के खाते में पहुंचाई जा रही है। अब यह राशि अक्टूबर माह में सात दिन और नवंबर माह में तेईस दिन की बनती है। इस हिसाब से पहली से पाँचवीं कक्षा तक के प्रत्येक बच्चे को एक सौ उनचास रुपये दस पैसे और छठी से आठवीं तक के प्रत्येक बच्चे को दो सौ तेईस रुपये पचास पैसे खाते में डाले जा रहे हैं। विभाग द्वारा जारी पत्र में यह भी साफ हो गया है कि अभी सरकार तीस नवंबर तक पहली से आठवीं कक्षा तक के स्कूल खोलने के पक्ष में नहीं है। तो दोस्तों पहली से आठवीं तक के जो बच्चे हैं उन्हें और इंतज़ार करना पड़ेगा अभी आपकी स्कूल खोलने को लेकर। तो 30 नवंबर तक का तो यहाँ पे जो निर्देश है वो दे दिया गया है कि 30 नवंबर तक तो आपके पहले से आठवीं तक के बच्चों के लिए स्कूलें बंद रहेंगे और उसके बाद में यदि स्थितियाँ सही रही, पॉजिटिव रही तो आपके स्कूल खोले जाएंगे।
दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी है? आपको क्या लगता है सरकारी स्कूल या प्राइवेट स्कूल पहली से आठवीं तक के लिए अभी खोलने चाहिए या अभी थोड़ा और इंतज़ार करना चाहिए? आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये वीडियो आपने यहाँ तक देखी, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।